नमस्कार, news world india देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सुमन। रुख करते खबरों की ओर। भारतीय क्रिकेटर ऋषभ पंत सड़क हादसे का शिकार हो गए हैं और जानकारी के अनुसार Uttarakhand के रुड़की में मंगलोर कोतवाली क्षेत्र के नारसन में शुक्रवार सुबह करीब 5:30 बजे ऋषभ पंत की कार अचानक डिवाइडर से टकरा गई और जिस कारण कार पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गई और ऋषभ पंत गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। मौके पर पहुंचे स्थानीय लोगों और पुलिसकर्मियों ने ऋषभ पंत को कार से बाहर निकालकर अस्पताल में भर्ती करवाया और ऋषभ पंत शुक्रवार सुबह ही दिल्ली से रुड़की के डेरा में मौजूद अपने घर लौट रहे थे। जैसे ही उनकी कार नारसन पहुंची तो अचानक डिवाइडर से टकरा गई और हादसे में पंत की कार में आग लग गई और काफी हद तक कार जल गई और गंभीर रूप से घायल पंत को गाड़ी से किसी तरह बाहर निकाला गया और पहले एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया था, लेकिन प्राथमिक चिकित्सा के बाद उन्हें दूसरी जगह पर रेफर किया गया है। Uttarakhand के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने ऐलान किया कि ऋषभ पंत के इलाज का सारा खर्च Uttarakhand सरकार उठाएगी। सीएम धामी के मुताबिक जरूरत के हिसाब से पंत को सभी चिकित्सा सुविधा मुहैया कराई जाएगी और उनके इलाज का खर्च राज्य सरकार वहन करेगी।
क्रिकेटर ऋषभ पंत अभी हॉस्पिटल में आए हैं और इनिशियली डॉक्टर्स की टीम उनकी देखभाल कर रही है, अंडर इवेल्यूएशन है वो, और कुछ जांचों के बाद ही हम आगे डिटेल बता पाएंगे। और फिलहाल वो स्थिर हैं और ऐसी कोई चिंता की बात अभी लग नहीं रही है। डॉक्टर्स की टीम पूरा इवेल्यूएशन कर ले, उसके बाद एक डिटेल मेडिकल बुलेटिन उसके बाद दे सकेंगे।
चलिए रुक करते हैं अगली खबर की ओर। कोटद्वार सिद्धबली मंदिर में पूर्व मुख्यमंत्री और सांसद तीरथ सिंह रावत दर्शन करने पहुंचे। आपको बता दें कि कोटद्वार सिद्ध धबली मंदिर में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के पीआरओ राजेश रावत ने सिद्ध धबली बाबा के दर्शन कर भंडारे का आयोजन किया। तो वहीं उत्तर प्रदेश से आए विधायक प्रधान और बीटीसी मेंबर और कई बड़े नेताओं ने सिद्ध धबली बाबा का भंडार प्रसाद के रूप में ग्रहण किया। और पूर्व मुख्यमंत्री और सांसद तीरथ सिंह रावत ने भी दर्शन करने के बाद सिद्ध धबली बाबा का भंडार प्रसाद के रूप में ग्रहण किया है।
खबर हरिद्वार से है, जहां आपको बता दें 29 दिसंबर को फर्जी ज्वाइनिंग लेटर देकर लोगों के साथ फर्जीवाड़ा करने वाले गिरोह का रोशनाबाद पुलिस कार्यालय में एसएसपी हरिद्वार अजय सिंह के द्वारा खुलासा किया गया। खुलासा करते हुए एसएसपी हरिद्वार ने बताया कि सरकारी नौकरी का लालच देकर बेरोजगारों को फर्जी नियुक्ति प्रमाण पत्र उन्होंने जानकारी देते हुए बताया कि हाई लेवल इंस्पेक्टर के आर्मी ड्रेस में ऑफिसर रहते थे और साथ ही 2 गार्ड भी मौजूद रहे थे, जिससे शक कोई गुंजाइश न रहे। और एसएसपी हरिद्वार ने जानकारी देते हुए बताया कि घटना में प्रयुक्त बोलेरो वीडियो सेंट्रो कार, लगभग एक दर्जन से अधिक चेकबुक, पासबुक, फर्जी नियुक्ति प्रमाण पत्र और कई विभागों की फर्जी मोहरें और गार्डों के द्वारा पहनी गई आर्मी की वर्दी, पुलिस जैकेट और बरामद की गई है। फर्जी जैकेट और इसके साथ ही फर्जी भर्ती सेंटर के 4 सदस्यों को गिरफ्तार भी किया गया है और पकड़े गए सभी पुणे विजय नोटियाल पुत्र अमीर सिंह निवासी और टिकमपुर लक्सर रेणु पुत्री अमीर सिंह निवासी उपरोक्त नितिन पुत्र विचमन निवासी उपरोक्त सिद्धार्थ पुत्र नवबहार सिंह धारी वाली पथरी हरिद्वार को गिरफ्तार किया गया है, जबकि एक अभियुक्त अजय नौटियाल पुत्र वीर सिंह निवासी टिकमपुर कोतवाली लक्सर की फरार बताया जा रहा है। उत्तरकाशी के मुखेम रेंज के अंतर्गत सरस्वती विद्या मंदिर स्कूल में आज सुबह अचानक घायल जंगली जानवर घुरल आ गया और इसको देखने के लिए लोगों की भीड़ इकट्ठी हो गई और स्कूल कर्मचारियों ने घुरल को क्लास रूम में बंद कर दिया और इसकी सूचना तत्काल वन विभाग को दी गई। वन विभाग के कर्मचारी पिंजरा लेकर मौके पर पहुंचे और घायल घुरल को काबू कर पिंजरे में बंद कर इलाज के लिए अस्पताल ले गए। वहीं वन विभाग के कर्मचारियों का कहना है कि इसके बाद घायल घुरल को जंगल में छोड़ा जाएगा और आजकल अत्यधिक ठंड होने के कारण वन्य जीव आबादी वाले क्षेत्रों में और ज्यादा रुख कर रहे हैं। तो उत्तरकाशी से आपको खबर बता दें, जहां पर लोगों में दहशत देखी गई है। बताया जा रहा है कि स्कूल में अचानक से जानवर आ गया, जिसके कारण सभी लोग घबरा गए और ये भी जानकारी सामने आई है कि मुखेम रेंज के अंतर्गत। चलिए रुक करते हैं खबरों की ओर। सर्दी बढ़ने के साथ ही ठंड को लेकर तरह तरह के वीडियो सोशल मीडिया पर सामने आ रहे हैं और इस बीच हरिद्वार के गंगा घाट का भी एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें एक युवक लोगों से उनके बदले गंगा में डुबकी लगाने का ऑफर दे रहा है और वीडियो में युवक कहता नजर आ रहा है कि आपके और आपके परिवार के नाम की डुबकी गंगा में हम लगाएंगे।
और इसके लिए आपको सिर्फ 10 रुपए चुकाने होंगे। वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है और जिस पर लोग तरह तरह के कमेंट भी कर रहे हैं और कोई इसे नया बिजनेस तो कोई ठंड का असर बता रहा है। गौरतलब है कि इस समय कड़ाके की सर्दी पड़ रही है और इसके चलते गंगा में डुबकी लगाने के लिए पहुंचने वाले श्रद्धालुओं की संख्या में भी कमी आ गई है, जिसके बाद ये एक नया एजेंडा देखने को मिल रहा है। चमोली जिले के बद्रीनाथ ओली हेमकुंड साहिब में बर्फबारी हुई है, जिसके कारण निचले इलाकों में ठंड बढ़ गई है। हिमकृणा मौजूद ओली में सीजन की पहली बर्फबारी हुई है, जिसे देखकर पर्यटक काफी खुश नजर आ रहे हैं। हालांकि ओली में थोड़ी सी बर्फ जमी दिखाई दे रही है। महाराजगंज के सोनौली बॉर्डर पर रैन बसेरे में 50 रुपए सुविधा शुल्क ली जा रही है। बता दें आपको कि आदर्श नगर पंचायत सोनौली में मौजूद रैन बसेरे में ताला लटका मिला है और 10 बेड की व्यवस्था की गई है। बाहर पेपर पर 2 जगह लिखा गया है। एक पेपर पर लिखा है कि 50 रुपए लगता है और बिना आधार कार्ड के अंदर आना मना है और दूसरे पेपर पर लिखा है कि एक बेड पर 2 आदमियों को सोना है और अपनी सामान की सुरक्षा समय करें। झांसी में मजारों और मंदिरों का ध्वस्तीकरण हो रहा है, जिसको लेकर लोगों ने आक्रोश जताया है। जिला प्रशासन खाकी शाह मजार और मंदिरों को अतिक्रमण के नाम पर ध्वस्त करने पहुंचे और वहीं शिया समुदाय में भी आक्रोश नजर आने लगा है, क्योंकि वहां शिया समुदाय 10 मुहर्रम को अपना मातमी जुलूस लेकर जाता है और वहीं ताजिए दफन होते हैं। बता दें आपको कि झांसी का माहौल अचानक उस वक्त गर्म हो गया जब जनपद का प्रशासनिक अमला लक्ष्मी ताल के निकट मंदिर और मजार को जमींदोज करने के लिए पूरे लाव लश्कर के साथ पहुंच गया, जिसमें भारी संख्या में कई थानों का पुलिस बल और प्रशासनिक अधिकारी वहां पहुंच गए। जब इसकी सूचना हिंदू मुस्लिम समाज को लगी तो बता दें आपको कि दोनों ही समुदाय के लोग वहां भारी संख्या में पहुंच गए और अपना अपना विरोध शुरू कर दिया, जिसके कारण जिला प्रशासन के हाथ पैर फूल गए और दोनों समुदाय से वार्ता का दौर जो काफी देर तक चलता रहा और विरोध इतना था कि जिला प्रशासन को वहां से लाव लश्कर के साथ वापस आना पड़ा।
उत्तर प्रदेश के जनपद रामपुर में पिछले दिनों कई घटनाएं ऐसी हो चुकी हैं जिसके सेक्स के नाम पर लोगों को पहले तो फंसाया जाता है, फिर उसके बाद मामला खत्म करने के लिए भारी भरकम रकम भी ऐंठी जाती है। ऐसे मामलों पर पुलिस अधीक्षक अशोक कुमार शुक्ला के निर्देशन में अभियान चलाया गया और इसी के तहत एक ऐसे हनी ट्रैप गैंग का पर्दाफाश किया गया जिसके द्वारा कई लोगों को अपना शिकार बनाया गया है। रामपुर के पुलिस अधीक्षक अशोक कुमार शुक्ला को कुछ सूचनाएं प्राप्त हुई कि जनपद में एक ऐसा गैंग सक्रिय है जिसमें शामिल महिलाओं द्वारा पहले तो झांसा देकर सेक्स किया जाता है और फिर उसके बाद मामले को रफा दफा करने के लिए भारी भरकम रकम ऐंठ ली जाती है। गैंग का पता लगाने के लिए जिम्मेदार अनुज चौधरी और सिविल लाइंस कोतवाल कृष्ण अवतार को दी गई, जिसके बाद दोनों ही पुलिस अधिकारियों ने कप्तान के भरोसे पर खरा उतरते हुए इस गैंग का पर्दाफाश कर दिया। और आरोप है कि सिविल लाइंस थाना क्षेत्र में मौजूद सेंट पॉल स्कूल के निकट एक कॉलोनी में देह व्यवहार का जो धंधा है वो चल रहा है और जिसकी सूचना पाकर पुलिस टीम मौके पर पहुंच गई और दो युवतियों सहित कुल 5 अभियुक्तों को गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि उनके कई साथी भागने में भी फरार हो गए। महोबा के शहर कोतवाली कस्बा के पोस्ट ऑफिस के पास संचालित शिव शक्ति ज्वेलर्स में शातिर महिलाओं ने दुकान में चोरी की वारदात को अंजाम दिया है। पूरा मामला सीसीटीवी में कैद हो गया है। टप्पेबाज महिलाओं ने ज्वेलर्स की दुकान में चोरी की घटना को शातिर तरीके से अंजाम दिया और बताया जा रहा है कि ग्राहक बनकर दो महिलाओं ने चोरी की घटना को अंजाम दिया और इसके साथ ही सोने की झुमकी लेकर मौके से फरार हो गई। बहरहाल महिलाओं की करतूत सीसीटीवी में कैद हो चुकी है और पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। तमिलनाडु से चलकर श्री हनुमान छतरी यात्रा रामनगरी अयोध्या पहुंची और अयोध्या अखिल भारत हिंदू महासभा के तमिलनाडु के प्रदेश अध्यक्ष रमेश बाबू के नेतृत्व में चेन्नई से चलकर अयोध्या पहुंची। हनुमान छतरी यात्रा हनुमानगढ़ी पर संपन्न हुई और इस दौरान प्रदेश अध्यक्ष रमेश बाबू और अन्य पदाधिकारियों के नेतृत्व में अयोध्या की बिड़ला धर्मशाला से हनुमानगढ़ी तक भव्य छतरी यात्रा निकाली गई और हनुमानगढ़ी के गद्दीनशील महंत प्रेमदास जी महाराज के माध्यम से छतरी भगवान हनुमान को समर्पित की गई।
तो वहीं दूसरी ओर भगवान श्री राम लल्ला के समक्ष अपने ही किए गए एक संकल्प के साथ 108 किलो की चांदी की छत समर्पित की गई। और वहीं छतरी यात्रा निकालने से पूर्व अयोध्या आगमन पर हिंदू महासभा जिला अयोध्या के पदाधिकारियों ने तमिलनाडु प्रदेश अध्यक्ष रमेश बाबू और उनके 50 सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल का फूल मालाओं से भव्य अभिनंदन किया है। बहराइच पहुंचे उत्तर प्रदेश फायर ब्रिगेड विभाग उप महानिरीक्षक जुगल किशोर तिवारी ने फायर स्टेशन का निरीक्षण किया और इसके बाद उन्होंने गुल्लाबीर मंदिर पहुंचकर पूजा अर्चना की। फायर स्टेशन पर निरीक्षण के दौरान उप महानिरीक्षक द्वारा वहां के कर्मचारियों और अधिकारियों को फटकार लगाई गई। उन्होंने वहां पर व्यापक साफ सफाई करने के आदेश दिए और साथ ही फायर ब्रिगेड बिल्डिंग का नवीकरण कराने के लिए जिले के पुलिस कप्तान के प्रस्ताव की मांगा है। और इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि सभी कर्मचारी चौकाने रहे और बिल्डिंग में साफ सफाई की व्यवस्था विशेष रूप से रखी जाए। उन्होंने बताया कि पूरे प्रदेश में सभी तहसीलों में उसके बाद सभी ब्लॉकों में फायर स्टेशन बनवाए जाएंगे ताकि किसी भी अनहोनी को समय रहते रोका जा सके। महाराजगंज के जिला अस्पताल में प्रसव के बाद महिला की मौत हो गई, जिसके बाद परिजनों ने जमकर हंगामा किया है। परिजनों का आरोप है कि सिजेरियन डिलीवरी के बाद महिला की हालत बिगड़ी थी और हालत बिगड़ते ही जब परिजनों ने अस्पताल में तैनात चिकित्सकों को इसकी जानकारी दी तो उन लोगों ने अनसुना कर दिया। महिला के मौत के बाद परिजनों ने अस्पताल प्रशासन पर लापरवाही का आरोप लगाते हुए अस्पताल में तोड़फोड़ करते हुए नजर आए हैं और जमकर बवाल काटा है। सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची कोतवाली पुलिस लोगों को समझाने बुझाने में लगी है। दरअसल सदर थाना क्षेत्र के सोनरा की रहने वाली एक महिला ने ऑपरेशन से एक बच्ची को जन्म दिया। नवजात बच्ची के जन्म के कुछ देर बाद महिला की मौत हो गई। इससे आहत परिजनों ने डॉक्टर के ऊपर लापरवाही का आरोप लगाते हुए जमकर हंगामा किया। इतना ही नहीं, अस्पताल के आधुनिक मशीनों के साथ तोड़फोड़ की गई और मृतका के पति नवजात बच्ची को हाथों में लेकर दहाड़े मार के रोते रहे। फिलहाल पूरे अस्पताल को छावनी में तब्दील कर दिया गया है। पुलिस द्वारा परिजनों को मनाने में जुटे हैं और फिलहाल अभी तक अस्पताल या जिला प्रशासन का कोई भी बयान सामने नहीं आया है।
बहराइच में पुलिस अधीक्षक बहराइच श्री प्रशांत वर्मा द्वारा रिजर्व पुलिस लाइन में मौजूद परेड ग्राउंड पर शुक्रवार की साप्ताहिक परेड का निरीक्षण किया गया। निरीक्षण के दौरान पुलिस अधीक्षक बहराइच श्री प्रशांत वर्मा द्वारा परेड में उपस्थित समस्त पुलिसकर्मियों को टर्नआउट का अवलोकन किया गया और इसके साथ ही बेहतर टर्नआउट वाले पुलिसकर्मियों की प्रशंसा की गई और साथ ही परेड में शामिल समस्त पुलिसकर्मियों को साफ सुथरी और निर्धारित वर्दी धारण करने और नियम अनुसार टर्नआउट मेंटेन करने के लिए भी निर्देशित किया गया है। महोबा में जिला कृषि अधिकारी का बीते दिनों एक ऑडियो वायरल हुआ था और ऑडियो में आप देख सकते हैं कि वायरल ऑडियो में कृषि अधिकारी के द्वारा खाद दुकानदार से गाली गलौज और सुविधा शुल्क की मांग की जा रही थी। दुकानदार की शिकायत पर वायरल ऑडियो में ही आप देख सकेंगे कि किस तरह से पड़ताल की गई और बताया जा रहा है कि महोबा जिले में तैनात जिला कृषि अधिकारी वीपी सिंह और एक महीने पहले श्रीनगर क्षेत्र के दुकानदार ने दुकान में दूसरी कंपनी के उत्पाद रखरखाव, जबरन बेचने का दबाव बनाने और सुविधा शुल्क की मांग करने का ऑडियो वायरल हुआ था, जिसके बाद रेलवे स्टेशन के खाद की रेक उतरने पर एक श्रमिक से मारपीट और पीसीएफ प्रबंधक से बदतमीजी का भी मामला सामने आया था, जिस पर डीएम ने सीडीओ चित्रसेन सिंह के मामले की जांच सौंपी और जांच के बाद रिपोर्ट शासन को भेजी गई थी। और गुरुवार को प्रदेश के कृषि मंत्री सूर्य प्रताप शाही ने जिला कृषि अधिकारी वीपी सिंह को निलंबित भी कर दिया है। महोबा में सड़क हादसे थमने का नाम नहीं ले रहे हैं और आज फिर तेज रफ्तार कार और बाइक के बीच हुई भीषण टक्कर के चलते बाइक सवार युवक की मौत हो जाने से उसके परिजनों में कोहराम मच गया है और तो वहीं पुलिस द्वारा शव का पोस्टमार्टम कराते हुए मामले की तफ्तीश शुरू कर दी गई है। मामला थाना खन्ना क्षेत्र के ही टोल प्लाजा के पास का बताया जा रहा है, जहां पर चिचारा गांव निवासी 27 वर्षीय ब्रजेश सिंह बाइक से खन्ना टोल प्लाजा की ओर जा रहा था और तभी एक्सप्रेसवे पर गुड़ा मोड़ के पास सामने से आ रही तेज रफ्तार अज्ञात बोलेरो कार ने उसे जोरदार टक्कर मार दी, जिसके चलते बाइक सवार उछलकर दूर जा गिरी और गंभीर रूप से घायल हो गया। सूचना पर एम्बुलेंस से घायल को जिला अस्पताल पहुंचाया गया, जहां उपचार के दौरान उसकी मौत हो गई। युवक की मौत की खबर सुनते ही उसके परिजनों में कोहराम मच गया है। तो वहीं पुलिस के द्वारा मृतक के शव को पोस्टमार्टम करने के लिए भेज दिया गया है और आगे की जांच की जा रही है।
हरदोई में All India Federation Prime Shop Dealers Federation के प्रदेश उपाध्यक्ष और जिला अध्यक्ष चंद्र प्रकाश सिंह के नेतृत्व में कोटेदारों ने कलेक्ट्रेट में प्रदर्शन किया। इस दौरान नारेबाजी करते हुए कोटेदारों ने आप सांसद की बयानबाजी पर आक्रोश जताया और मुख्यमंत्री को संबोधित करते हुए भी ज्ञापन में कहा गया कि आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह के द्वारा राशन विक्रेताओं के बारे में अमर्यादित टिप्पणी की गई है और जिसका हरदोई के समस्त उचित दर विक्रेता विरोध कर रहे हैं। और इसी विरोध प्रदर्शन के चलते 29 दिसंबर को एक दिवसीय कार्य मुक्त होकर सामूहिक विरोध करेंगे। और कोटेदारों ने यह अपील भी की है कि कोई भी सांसद किसी के प्रति भी अलग भाषा का प्रयोग नहीं करेगा। और आम आदमी पार्टी के सांसद के द्वारा दिए गए बयान की कोटेदारों ने निंदा भी की है और कहा है कि ऐसी किसी भाषा को सक्षय नहीं माना जाएगा। फतेहपुर जिले के सांसद और केंद्रीय मंत्री साध्वी निरंजन ज्योति एक दिवसीय दौरे पर जिले में कई कार्यक्रम में भाग लेने के बाद जिला मुख्यालय में मौजूद हाईवे के पास बने पोस्टमार्टम हाउस के बाहर प्रतीक्षालय का फीता काट कर उद्घाटन करने के बाद कहा कि पोस्टमार्टम हाउस में आने वाले तीमारदार को बारिश और गर्मी में बैठने की कोई व्यवस्था नहीं रही, जिसको लेकर लगभग 2 लाख रुपए से इस प्रतीक्षालय को बनवाया गया है, जिससे अब लोगों को धूप के साथ बारिश में भीगना नहीं पड़ेगा। उन्होंने कहा कि पोस्टमार्टम हाउस में और भी जो समस्या होगी उसको दूर करने का काम होगा। और साथ ही कांग्रेस के देश छोड़ो यात्रा को लेकर पूछे गए सवाल की भी कोरोना के नाम यात्रा को रोकने का आरोप केंद्र सरकार कर रही और उस बोलते हुए उस पर उन्होंने केंद्रीय मंत्री साध्वी निरंजन ज्योति ने कहा कि कांग्रेस की यात्रा को उनके पार्टी के लोग रोकने का काम कर रहे हैं और उनकी ही पार्टी के लोग कांग्रेस को खोने का काम कर रहे हैं। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, आप देखते रहिए news world india.